Hello everyone, welcome to civil Guru Abhi. आज के इस वीडियो में आपका स्वागत है। इस वीडियो में मैं डिस्कस करूंगा RRB NTPC के जीके के पूछे जाने वाले क्वेश्चन को, जिसमें मैं 28 DECEMBER के क्वेश्चन को डिस्कस करूंगा जो FIRST SHIFT में पूछे गए थे। तो पहला क्वेश्चन पूछा गया था, सबरीमाला मंदिर किस राज्य में है? तो ये केरल में है। दूसरा क्वेश्चन पूछा गया था, सेरीकल्चर किससे संबंधित है? तो ये रेशम कीट से संबंधित है। तीसरा पूछा गया था कि इन्वायरमेंट प्रोटेक्शन एक्ट कब आया था? तो ये 1986 में आया था। चार नंबर क्वेश्चन पूछा गया था, केंद्रीय आलू अनुसंधान संस्थान कहाँ पे है? तो ये शिमला में है। आगे आपसे पूछ सकता है कृषि और सड़क कहाँ पे है? तो ये नई दिल्ली में है। पाँच नंबर क्वेश्चन पूछा था कि कुंडाकुलम न्यूक्लियर पावर स्टेशन कहाँ पे है? तो ये तमिलनाडु में है। छः नंबर क्वेश्चन पूछा था कि श्रीनगर को लेह से कौन सा दर्रा जोड़ता है? तो जोजिला दर्रा श्रीनगर को लेह से जोड़ता है। सात नंबर पूछा था कि बिम्स्टेक का सदस्य कौन नहीं है? यहाँ पे मैं आपको बताऊंगा कौन है, जैसे कि भारत, भूटान, नेपाल, बांग्लादेश, श्रीलंका, म्यांमार और थाईलैंड है। तो हम आगे बात करते हैं आठ नंबर क्वेश्चन की। इसरो का मार्स ऑर्बिट मिशन कब लॉन्च किया गया? 5 नवंबर 2013 को इसरो का मार्स ऑर्बिट मिशन लॉन्च किया गया। नाइन नंबर हम क्वेश्चन की बात करते हैं कि लोकसभा में अधिकतम सीट की संख्या कितनी है? तो लोकसभा में इस समय पूछ सकता है आपसे क्वेश्चन कि कितने हैं सीट, तो 550 है, लेकिन अब वर्तमान में कितने हैं? तो 545 सीट इस समय प्रेजेंट में सांसद हैं। अब आपसे पूछ सकता है यहीं पे कि राज्यसभा में कितने सांसद हैं, संख्या कितनी है अधिकतम, तो 250 यहाँ पे आप बता सकते हैं आंसर। 10 नंबर क्वेश्चन की बात करेंगे, पूछा था कि पृथ्वी पर किसी व्यक्ति का द्रव्यमान 60 किलोग्राम है तो चंद्रमा पर क्या होगा? तो चंद्रमा पर 60 किलोग्राम ही होगा। 11 नंबर क्वेश्चन पूछा था कि खालसा पंथ की स्थापना किसने की थी? गुरु गोबिंद सिंह जी ने खालसा पंथ की स्थापना की थी। 12 नंबर क्वेश्चन था, प्रार्थना समाज की स्थापना किसने की थी? तो डॉक्टर आत्माराम पांडुरंग ने प्रार्थना समाज की स्थापना की थी। 13 नंबर क्वेश्चन था, तीसरे खेलो इंडिया यूथ गेम का आयोजन कहाँ हुआ था? गुवाहाटी में तीसरे खेलो इंडिया यूथ गेम का आयोजन हुआ था। 14 नंबर क्वेश्चन की बात करेंगे कि विश्व पर्यावरण दिवस 2020 की थीम क्या थी? तो टाइम फॉर नेचर विश्व पर्यावरण दिवस की थीम थी। आपसे पूछ सकता है कि विश्व पर्यावरण दिवस कब मनाया जाता है? तो ये 5 जून को विश्व पर्यावरण दिवस मनाया जाता है। 15 नंबर क्वेश्चन की बात करते हैं तो इसमें पूछा था कि पृथ्वी दिवस कब मनाया जाता है? तो ये 22 अप्रैल को पृथ्वी दिवस मनाया जाता है। 16 नंबर क्वेश्चन, स्वराज्य मेरा जन्मसिद्ध अधिकार है, ये नारा किसने दिया था? तो ये नारा बाल गंगाधर तिलक जी ने दिया था। 17 नंबर क्वेश्चन की बात करते हैं, मुकुर्थी नेशनल पार्क किस राज्य में है? तो ये तमिलनाडु में है।
18 नंबर क्वेश्चन की बात करते हैं। यहाँ पे बुक से एक क्वेश्चन था कि राज तरंगिणी के लेखक कौन है? तो कल्हण हैं राज तरंगिणी के लेखक। यहाँ हिस्ट्री से क्वेश्चन था 19 नंबर की पानीपत की दूसरी लड़ाई कब हुई थी? तो 1556 में पानीपत की दूसरी लड़ाई हुई थी। बीसवां क्वेश्चन है कि पचपनावां ज्ञानपीठ अवार्ड किसे दिया गया? तो ये अक्कितम नंबूदरी को दिया गया, ये मलयालम भाषा के कवि हैं। उसके बाद 21 नंबर पूछा था कि कंप्यूटर का मस्तिष्क किसे कहा जाता है? तो सीपीयू को कंप्यूटर का मस्तिष्क कहा जाता है। यहाँ से आपसे फुल फॉर्म भी आगे पूछ सकते हैं कि सीपीयू का फुल फॉर्म क्या होगा, तो सेंट्रल प्रोसेसिंग यूनिट कंप्यूटर का फुल फॉर्म हो, इसका सीपीयू का सॉरी फुल फॉर्म हो जाएगा। 22 नंबर क्वेश्चन की बात करते हैं कि भारत के सबसे युवा राष्ट्रपति कौन हो जाएंगे? तो नीलम संजीव रेड्डी भारत के सबसे युवा राष्ट्रपति हो जाएंगे। पूछ सकता है वर्तमान में कौन है, तो वर्तमान में श्री रामनाथ कोविंद हैं। 23 नंबर यूआरएल का फुल फॉर्म पूछा था, यूनिफॉर्म रिसोर्स लोकेटर यूआरएल की फुल फॉर्म हो जाएगी। उसके बाद पूछा था कि U B U N T U operating system ये क्या है, तो ये एक प्रकार का ऑपरेटिंग सिस्टम है, लाइनक्स बेस्ड। 25 नंबर क्वेश्चन की बात करते हैं, पहली वंदे भारत एक्सप्रेस ट्रेन किन दो शहरों के बीच चलाई गई थी? तो दिल्ली से बनारस तक पहली वंदे भारत एक्सप्रेस ट्रेन चलाई गई थी। 26 नंबर पूछा था कि सुकन्या समृद्धि योजना किससे संबंधित है, तो लड़कियों के लिए बचत योजना सुकन्या समृद्धि योजना है। 27 नंबर पूछा था कि कौन सा रोग विषाणु से फैलता है, चेचक से विषाणु रोग फैलता है। 28 नंबर पूछा था कि किसमें ध्वनि का संचरण नहीं होता है, तो जो वैक्यूम यानी निर्वात जो होता है उसमें ध्वनि का संचरण नहीं होता है। ट्वेंटी नाइन्थ नंबर क्वेश्चन था कि कौन सा राज्य सेवन सिस्टर नहीं है। अब यहाँ पे ऑप्शन तो मैं आपको दिया नहीं हूँ, लेकिन मैं आपको यहाँ आंसर बताऊँगा। जैसे सेवन सिस्टर कौन हैं, ऐसे असम, त्रिपुरा, मेघालय, नागालैंड, मिजोरम, मणिपुर, अरुणाचल प्रदेश, इनको सेवन सिस्टर कहा जाता है। हम 30 नंबर क्वेश्चन की बात करते हैं कि पदार्थ की मात्रा को किसमें मापा जाता है, तो पदार्थ की मात्रा को मोल में मापा जाता है। 31 नंबर क्वेश्चन की हम बात करते हैं कि डांडी गुजरात के किस जिले में है, तो ये नवसारी जिले में है। अब 32 नंबर क्वेश्चन, किस बैंक का मर्ज बैंक ऑफ बड़ौदा में किया गया, तो विजया बैंक और देना बैंक का किया गया है। तो दोस्तों ये एंड है इस वीडियो का। अगर ये वीडियो आपको पसंद आई है तो वीडियो को लाइक कीजिए, अगर आप चैनल पर नए हैं तो चैनल को सब्सक्राइब कीजिए। Thank you.